नमस्ते, स्वागत है आपका Study LAbs पर। तो ये जो सीटी है सिर्फ एक पत्ती से मैंने बनाई हुई है, मनी प्लांट के पत्ते से, और इसमें कुछ भी नहीं है, ये ऐसे आराम से खुल सकता है। और ये पत्ती को मैंने इस तरीके से बस रोल किया और उससे एक सीटी बनाई। गांव में तो ये बच्चे काफ़ी हद तक करते रहते हैं, शहरों में बच्चे इसको नहीं करते हैं या उनको पता ही नहीं होता है कि हम पत्तों को रोल करके उससे सीटी बना सकते हैं। तो एक तो इसमें ये दो तीन चीज़ें जो सीख सकते हैं वो क्या-क्या है वो बस मैं पॉइंट आउट कर देता हूँ। इसको बनाना तो बड़ा ही सरल है कि इसको बस आपको रोल करना है और फूकना है। अब जो सबसे पहली चीज़ है वो ये है कि कैसे पत्तियों से, तो मैंने तीन अलग-अलग तरीके की, ये गुड़हल की पत्ती है, ये एक अलग पेड़ की पत्ती है और ये मनी प्लांट की पत्ती है। बच्चे यूकेलिप्टस की पत्तियों से बड़ा आसानी से बजा लेते हैं। तो अलग-अलग पत्तियों में किससे बजेगा किससे नहीं बजेगा, किसी पत्ती से अगर नहीं बज रहा है तो क्यों नहीं बज रहा और किसी पत्ती से अगर बज रहा है तो क्यों बज रहा है, ये एक बच्चों के लिए समझने वाली बात है। फिर उसको रोल कैसे करना है, कितना आगे की तरफ चौड़ाई देनी है और कितना पीछे की तरफ छोटा रखना है, उसकी एक समझ डेवलप होती है। दूसरा, जब वो फूकते हैं या जब हम फूकते हैं इस सीटी के अंदर में, तो वहाँ पर सांसों का कंट्रोल बड़ा ज़रूरी है। क्या होता है कि अगर आप बहुत तेज़ी से फूकने की कोशिश करेंगे तो ये सीटी नहीं बजेगी। तो होता क्या है कि पहले धीमे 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 फूकना स्टार्ट करते हैं और फिर एक पॉइंट आता है जहाँ पर वो बजने लगता है। उससे ज़्यादा हवा करेंगे तो फिर वो बजना बंद हो जाएगा। तो ये प्रैक्टिस की बात होती है, ऐसा नहीं होता कि आपने बस रोल किया और पहली बार लगाया और बजने लगा। तो वो पॉइंट कौन सा है जहाँ पर वो उतनी हवा आएगी, उस पर बजेगा, क्यों बजेगा, फिर वो वाइब्रेशंस के बहुत सारे डिस्कशंस इनिशिएट हो सकते हैं। लेकिन ये बहुत सरल प्रयोग कि आप एक पत्ती लीजिए और उससे सीटी बना सकते हैं।